आंदोलन तो हमारा उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कोई आर पार का फैसला नहीं हो जाएगा।
आजमगढ़ खिरिया बाग में मौजूद है। इस कड़ा कड़कड़ाती ठंडी में लोग करीब तीन महीनों से बैठे हुए हैं। अपने मकान, दुकान और अपने बच्चों के भविष्य यानी स्कूलों को लेकर यहाँ पर धरना पे बैठे हुए हैं। लेकिन अफसोस कि सरकार इनकी आवाज़ उनको नहीं सुनती। तो आइए जानते हैं यहाँ के लोगों से। क्या नाम है सर आपका?
रामनयन यादव, मैं इस आंदोलन का अध्यक्ष हूँ।
सर, फिलहाल में मुख्यमंत्री जी ने कहा कि आजमगढ़ में विकास हो रहा है, एयरपोर्ट बन रहा है।
मुख्यमंत्री जी ने कहा तो भाई उनकी भाषा में विकास हो रहा है, लेकिन अगर धरती पर उतर के वो देखेंगे तो पता ये चलेगा कि विकास हो रहा है कि लोगों को उजाड़ने का प्लान बन रहा है। वो महाराष्ट्र में इस वक्त हैं और कारपोरेट घरानों को और विदेशी पूंजीपतियों को यहाँ पर बुला रहे हैं कि आइए उत्तर प्रदेश में बहुत संभावना है, आप लोग अपनी पूंजी निवेश करिए और यहाँ पर हम आपको ज़मीन दे रहे हैं। तो पूंजीपतियों के लिए ये ज़मीन किसानों के, मजदूरों के ज़मीन ले करके पूंजीपतियों को देंगे। और ये तो कह रहे हैं कि हवाई अड्डे का विस्तार हो रहा है, जबकि हकीकत ये है कि विस्तार उस्तार कहीं कुछ नहीं हो रहा है। ये सारे जो भी खेल खेल रहे हैं, ये पूंजीपतियों को ज़मीन देने के लिए कर रहे हैं।
आपके आंदोलन का कल तीन महीना पूरा होने वाला है। अगर सरकार आपकी बात नहीं मानती, आगे आंदोलन जारी रहेगा?
जी हाँ। आंदोलन तो हमारा उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक कोई आर पार का फैसला नहीं हो जाएगा।
सरकार के लोग कह रहे हैं कि ये लोग विकास विरोधी हैं।
अगर हम सरकार से ही ये पूछें कि लोगों को उजाड़ कर विकास कहा जाता है तो फिर विनाश उनकी भाषा में क्या है? और इस इलाके के लगभग आप समझ लीजिए कि बारह चौदह गांव जो पड़ रहे हैं इस दायरे में, वहाँ पर लगभग पचासों हज़ार लोग बेघर हो जाएंगे। और जब बेघर हो जाएंगे, ज़मीन उनकी होगी नहीं, उनको जो ये कह रहे हैं कि हम मुआवजा देंगे, पैसा किसी के जेब में ठहरा है आज तक कि पर हमारे ही जेब में ठहरेगा। आज हम अगर यहाँ से बेघर हो जाएंगे और हमारे पास पैसा होगा तो कोई भी हमको नाल लगा करके हमारा पैसा छीन लेगा, हम क्या करेंगे उसका। और एक बात और आपसे बता दें कि आदमी कहीं भी हो, कैसा बिगड़ैल आदमी हो, कैसा भी आ, आ, किसी भी चरित्र का हो, लेकिन अंत में जब कहीं से वो छूटता है तो उसको पहले घर याद आता है। और
तो कितने एकड़ की भूमि अधिग्रहण कर रहे हैं वो लोग?
ये कह रहे हैं कि हम 670 एकड़ भूमि लेंगे, 104 एकड़ पहले के वो लिए हुए हैं।
अच्छा, अभी तक एयरपोर्ट तो 2005 से काम चल रहा है, एयरपोर्ट बन भी गया, अभी तक क्या कोई फ्लाइट व्लाइट उतरी?
आज तक कोई फ्लाइट नहीं उड़ी है, ना ही उतरी है, और आगे उतरेगी भी नहीं, क्योंकि यहाँ फ्लाइट उतरे उतरने का कोई मतलब ही तो नज़र नहीं आ रहा है। कौन जाएगा उस फ्लाइट पर?
यहाँ ना ही इंडस्ट्रियल एरिया है, ना ही यहाँ कोई पर्यटक स्थल है और ना ही कोई ऐसा यहाँ का दायरा है कि ताकि देश विदेश के लोग आवें यहाँ पर दर्शन करने या किसी काम से आवें। तो यहाँ कोई भूसा खरीदने वाला तो आएगा नहीं। अगर आएगा तो हवाई जहाज़ नहीं आएगा तब वो ट्रैक्टर की टाली लेकर आएगा। तो हम यही जानना चाहते हैं सरकार से कि जिस जगह पर आप एयरपोर्ट का विस्तारीकरण का प्लान लाए हैं, इस एयरपोर्ट से ना ही कोई आज तक जहाज़ उड़ी और ना ही उड़ने की उम्मीद है। तो हम आपसे मांग करते हैं कि आप ये मास्टर प्लान वापस लें और जो ये है हवाई पट्टी, उस हवाई पट्टी को रहने दें, वो नेताओं को उतरने के लिए बहुत काफ़ी है।
आपका ये मुद्दा, एयरपोर्ट का मुद्दा इस समय विधानसभा में गूंजा, फिर मनोज झा सांसद जो कि संसद में भी उन्होंने आवाज़ उठाई, उस पर क्या कहेंगे?
देखिए, यहाँ पर जो जनप्रतिनिधि होंगे तो जनता के सवालों को उठाएंगे। अब सवाल ये उठता है कि वो किस मिजाज के हैं। अब भाजपा के किसी नेता से उम्मीद हम कर नहीं सकते, क्योंकि उसके पास ये क्षमता नहीं है कि वो अपने सरकार के विरुद्ध कोई आवाज़ उठाए। मनोज झा ने उठाया और बहुत अच्छा सवाल किया है। और यहाँ विधानसभा में इस क्षेत्र के विधायक नफीस अहमद ने बहुत अच्छे तरीके से उठाया, दुर्गा यादव ने भी इस चीज़ को उठाया और लालगंज के एक सांसद हैं गीता के क्या नाम है, आज़ाद, संगीता आज़ाद, उन्होंने पार्लियामेंट में बात वह बात कहा कि जो हमारे विरुद्ध जाती है। उन्होंने कहा कि किसानों को मुआवजा दे देना चाहिए। अब बताइए, हम यहाँ पर मुआवजे का नाम नहीं, यही तो इस सरकार की बात तारीफ़ करने लायक है कि जिस चीज़ को हम मांगते वो हमको मिलती नहीं, और जो हम नहीं मांगते हैं, जिसका हम नाम नहीं लेते, वो हमारे ऊपर थोपा जाता है।
संगीता आज़ाद तो बसपा से सांसद हैं, उन्होंने क्या कहा है?
जी,
रिपोर्ट बन, रिपोर्ट बनाने की बात कही या फिर उन्होंने कहा मुआवजा दे दिया जाए?
उन्होंने कहा कि किसानों को मुआवजा दिया जाए।
क्या किसान मुआवजा लेने के लिए तैयार है?
हम तो किस मुआवजा का नाम ही नहीं ले रहे हैं। हमारा कोई, हमारे जनता में से कोई भी ये आदमी नहीं कह रहा कि हमको मुआवजा चाहिए या मुआवजा का कभी कोई नाम ले। सबका एक ही सवाल है कि हमारी ज़मीन, हमारे मकान छोड़ दिए जाएं और ये मास्टर प्लान इसको वापस किया जाए या रद्द कर दिया जाए।
क्या नाम है सर?
दीपचंद यादव।
क्या कहेंगे इस एयरपोर्ट को लेकर?
एयरपोर्ट यहाँ पर नहीं बनना चाहिए।
नहीं बनना चाहिए।
नहीं।
आंदोलन जारी रहेगा?
आंदोलन जारी रहेगा जब तक अथवा फाइनल नहीं होगा।
कब तक? क्या नाम है सर आपका?
गणेश
कहाँ से आए?
गदनपुर हिच्छन पट्टी।
क्या कहेंगे एयरपोर्ट के विस्तारीकरण को लेकर?
एयरपोर्ट के विस्तारीकरण के लिए हम ये कहेंगे कि यहाँ नहीं बनना चाहिए, क्योंकि विनाश होगा।
जी
हम लोग उजड़ कर जाएंगे कहाँ?
जी।
सरकार तो करी विकास हो।
पहले वो वहाँ पे जाके बता रहे हैं कि आजमगढ़ वालों को रूम नहीं कहीं मिलता तो हमें बसने देगा कोई कहीं? इसलिए हम लोगों को अपना घर, अपना मकान, अपना खेती बाड़ी नहीं उजड़वाना है।
अभी उपचुनाव में यहाँ से दिनेश लाल यादव ने सांसदी का चुनाव जीता। 2024 में आम सांसदी का चुनाव होगा, क्या रहेगा उसमें?
जैसा वो कर रहे हैं वैसा पाएँगे।
जी।
हाँ।
क्या नाम है सर आपका?
ओम प्रकाश भारती।
सर, जिस तरीके से ये मुद्दा गर्मी गर्मा हुआ है, पूरे आजमगढ़ क्या पूरे विधानसभा से लेकर संसद तक में ये बात पहुंच चुकी है, क्या अभी तक सरकार ने कुछ जवाब दिया?
सरकार को घुटना टेकना पड़ेगा। जैसे हम लोग तेरह महीना दिल्ली में रहे, गाजीपुर बॉर्डर पर और सिंघु बॉर्डर पर हम लोग जितना वहाँ संघर्ष किए, आखिर माफ़ी मांगना पड़ा मोदी को। यहाँ भी उनको वही करना पड़ेगा। नहीं करेंगे तो इसका जो परिणाम भोगेंगे।
जिला अधिकारी से आप लोगों की कई बार वार्ता हुई है, कुछ निष्कर्ष निकला उसमें?
अभी कोई निष्कर्ष नहीं निकला है। हाँ इस पर यह जो है मास्टर प्लान अपना वापस ले लें। एक गरीबों का आशियाना और ज़मीन मकान न छीने और ले जाकर एक ज़िले में कहीं भी हो, खाली ज़मीन हो, जाकर के बना लें, लेकिन यहाँ से अपना वापस लें।
कितने गांव को उजाड़ा जाएगा अगर एयरपोर्ट?
कम से कम आठ आठ गाँव तो उजड़ रहे हैं यहाँ पर। और दस बारह और आठ गाँव ले लेंगे तो बाकी अगल बगल से छोड़ेंगे नहीं, वो लेंगे। हाँ।
तो साफ तौर से इन लोगों का कहना है कि लगेगी आग तो आएंगे कई मकान जद में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान तो थोड़ी है। आप देख रहे हैं Bolega UP. अगर यूट्यूब पर देख रहे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर देख रहे हो लाइक और फॉलो करें। शुक्रिया।